असलावलेकम दोस्तों रजीस लुकमा मैं आप सब का स्वागत करती हूँ आज मैं आप सब के लिए स्वीट डिश बना रहे हूँ जिसका नाम है मैंगो क्रीन केक डिजर्ट आज कर मैंगो की सीजन है आप बनाएं इंशालला आपको ये पसंद आएगे इसे बनाने के लिए हमें साथ टेबल स्पून शुगर बदाम और काजू एक गटोरी भर कर एक ले लेंगे जो आपको आसानी से बैक्रिम मिजाएगा से फ्रूट केक कहते हैं प्रेश क्रीम ले लेंगे मैंगो बारी बारी काटके ये दिखें ऐसे बाल भर कर तीन से चार मैं पॉड़र ले लेंगे और एक लिटर दूद ले लेंगे थोड़ा पानी डाल कर कस्टर पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स करें और फिर ये मिक्सर दूद में डाल दीजिए अब शक्कर भी डाल दें इसमें फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए फिर अब इसे स्टोप पर चड़ा दे और धीमी आज़ पर गाड़ा होने तक पकाएं देखें ये थोड़ा गाड़ा हो चुका है और इसे गाड़ा होने में 10-15 मिंट लगी है यान रखें ये तपेली में ना चिपकें और स्टोप की आज़ को धीमी ही रखें देखें अब ये तयार हो चुका है अब इसे स्टोप से उतार लीजिए फ्रेश क्रीम को बाउल मे निकाल लें और फिर इसमें शकर डाल दें जो हमने 3 टेबल स्पून उसके लिए अलग से निकाली थी अब इसे अच्छी तरह से फेंट लें अच्छे से फेटे हमने बड़े बरतन में ले लिया है क्योंकि उसमें आसानी से फेटा नहीं जा रहा था इसे अच्छी तरह से फेटे ताके गाड़ा हो कि के की स्लाइस करते हैं मेडियम साइस के देखें अब यह कस्टर ठंडा हो चुका है अब हम इसकी लेरिंग शुरू करते हैं सबसे पहले इसमें अच्छी तरह से केग पहला दें आपका बड़तन बड़ा हो तो अच्छा है और जितनी लेरिंग कर सकते हैं लेकिन सबसे पहले इसमें केग अच्छी से भिछाएं आप उपर से इसमें इस कस्टर को डालें में अच्छी तरह से कस्टर डालें ताके सारा केग उसमें डूप जाए अब मेंगो को इसके ऊपर अच्छी तरह से पैला проход लिए अब इसमें राइफ़ प्रूट्स अच्छी तरह से डल दें जो आपके पास हो और फ्रेश क्रीम लें अब इसके ऊपर फ्रेश क्रीम अच्छी तरह से डाल देज़ए तरफ दोस्तों आपके पास जो भी ड्राइफूड हो आप डाल सकते हैं मेरे पास यहां पर रख काजू और पादाम थे तो मैंने डाल दी इसके अलब आप पिस्ता अख्रोड जो पसंद करो डाल सकते हैं अब देखें दोबार हमें इसमें केक भीछा रहे हैं अब फिर वैसे ही तरे जैसे खाया था मैंने के अब कस्टर डाल दें मैंगो डाले फिर क्रीम वैसे ही प्रोसीजर सारा फिर वापिस मैंगो डाले जितना गार्णिश कर सकते हैं करें फिर बदाम काजू और दुसरे ही और फ्राइफूर्स उन सबसे से अच्छी तरह से गार्णिश करें पांच-छे घंटों के लिए इससे फ्रीज में खंडा होने के लिए रख दीजिए अभी हमने इसे कुछ घंटों के बाद फ्रीज से निकाला देखें कितना अच्छा लग रहा है पुरी तरह से सेट हो चुका है अब हम इसे बॉल में लिकालते हैं सफ करते हैं यकीन वाने बहुत लजीज बना है माशाला बहुत अच्छा है खाने में आप बिल्कुल इससे ट्राइ करें बनाएं अपने घरवालों को खिलाएं खुद भी खाएं और इंशाला फिर दूसरी को अच्छी रेसिपी लेकर ह आजिर होंगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें और कामेंट भी करें मैं आपके कमेंट्स जाना चाहती हूं दोस्तों चुक्रिया अल्लाहाफिस हुआ